नमस्कार में आप सबी का बहुत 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 क्वागत करना हूँ कल से आपने एक दो दिन से आपने एक वीडियो देखिया होगा जहां पर पाकिस्तान जिन्दाबाद के गाने सुनता हुआ बरेली के दो लड़कों को देखा जिसका छोटी सी क्लिप आपने हमने आपको दिखाई अब आगे इस वीडियो को दिखाएंगे हो सकता बहुत सारे लोग को इस गटना करम के बारे में ना पता हो या बहुत सारे लोग को इस गटना करम के बारे में पता हो तो हम आपको washing पाकिस्तान जिन्दबाद के गाने सुनेंट उसके बाद पता है हुआ किया बरेली कहा कि अchan T देख्ते ही हैं तो नियुँपी के मुख्यमंत्रिक बरेली किसी बोल्डो스트 कर जल स्दिशन हैं तो सहाब कि बुल्डोजर बाबा का बुल्डोजर आखिरकार ऐसे लोगों के घर पर चलना चाहिए या नहीं चलना चाहिए कोटमोंड बॉक्स में अपनी राए दे अगर बाबा का बुल्डोजर ऐसे देश द्रोईanic के घर पर चल रहा है तो क्या सही है यह भी आप कमेंट बॉक्स में दे राय दे अपनी लिए चलते हैं आपको पूरी ख़बर के तरफ सुर्वात मैं करूंगा इनके साथ लड़कों किसाथ अभी क्या हुआ वह वाक्या आपको घटना दिखाऊ लेकिन सबसे पहले मैं आपको अगर हो सकता अपनी इस के आवाज को क्योंकि यहां पर इसमें पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे गाने में ऐसा कुछ यहां पिछे से आवाज आ रही है और मैंने इसलिए इसको म्यूट किया हुआ है कॉपी राइट के वेसे मैं पूरा गाना यह पूरा इसको सुना भी नहीं सकता हूं लेकिन इ आपने यह यह पूरा का पूरा वीडियो है और यह गाना सुनता हुआ पूरे मौज मस्ति के साथ यहां पर अस्सा तौर पर देखा जा आप चली आपको देखाते हैं इस पूरे के पूरे वीडियो के आगे के एक्शन को लेकिए यह वीडियो जब वाइरल हुई तो यह जो लड़का आप पीछे में दिख रहा है इसके परिवार वारे इसको फिर से भटका हुआ है मासूम बताने नहीं और फिर योगी बाबा की पूरे पूरे के इस वीडियो को लेकर के इसको त्वीट के आता देखिया आप एक साके दोखले हैं वो कोई हैं वो लिख करके देखिया आपके सामने लिखा है अपायार है रेजिस्टर आप्टर पॉलिस रिच्रीब कंपें नोब इंडिविजिवल है इसके इसके और पर गिरफतारी नहीं हुए उसके बाद जब और पैसर पढ़ता तो एक और आता है जो वरीली पुलिस के तरफ यहां पर उन्तगत सोसल मीडिया पर वार्यल एक वीडियो जिसमें एक दुकान पर पाकिस्तान जिंदाबाद का गाना बजाए जाने के संबंध में थाना भोता पर मुकादमा अरच्छे संक्या संक्या दिखिया आपको गाना सुनने के आरोग में तो यह दोनों लड़कों को पिजासत मिलिया है दोनों के खिलाब जो धराय दोर्च की गई है उसके बाद जो भूता थाना चेत्र ने उसमें मुरावना गाओ के एक दुकान पर एक कथित रूप से वीडियो बताई गई है और इस गाँप वालों के आपत्ति जताई उसके बाद घटना का वीडियो सोसल मीडिया पर वारिल हो जाता है उसके बाद एक दुकान के भीतर दो लड़के हैं और इसमें गाना बज़रा इस सामने आपको दिखाया और बीच-बीच में पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे इसमें में लाघाल अब आपको बता दे इन सबके बीच में पहले इसकी ट् μαab支持 फिक को मांचि वो व बहले जी जिससे सिकायद करते हैं कि इस तरह की जो वाते हैं वीडियोद आए हैं इस पर जांच के आदेश दिये जाए उसके बाद बरेली पुलिस ने आपको दिखा कि बरेली पुलिस ने शुरुआत में एक लिया लेकिन आपको बता दें इस सब के बीच में उन दोनों रड़कों को घिरफतार कर लिया गया था जिहांथा आप गिरफतार कर लिया गया था अब आपको बताता हूं पुलिस दोन लड़कों को पकड़कल दे गई है एक बच्चा सवधा लेने आये था उसी के फोन पर गाजना बज रहा था, मेरा बेटा उसे सामान दे रहा था हमारे बच्चे ने गल्ति कि लेकिन उसे माप कर देना चाहिए और छोड़ देना चाहिए समझे है एक तरफ उसका भाई यह कहता है, इसका बयान आता बड़े भाई का कि गल्थी से उसके फोन में गाना बच जाता, उसे गाना चलाना नहीं आता था, मोबाइल चलाना नहीं आता था, और इसलिए उसका किसी ने वीडियो बना लिया, और डर के मारा इससा बोला लिया, उसकी मा कहनी ये, कि एक बच्चा सवधा लिने आया था, और इसलिए वो मोब दुकान पर सवदा बेच रहा था और कैसे वह बड़े इंजवाय के साथ एक गाना सुन रहा है अब आपको मेरता दूं इन सब के बीच में पुलिस ने जो कहा है पुलिस ने इन दोनों आरोपियों को पहले गरतार किया और बाद में इसे छोड़ दिया बाद में इसे छोड़ दिया मतलब इसलिए छोड़ा है कि पुलिस का जो कहना है कि ये जो मामला है इस मामले में इन आरोपियों को तीन साल तक की सजा का प्रावधान है मामले में और इसलिए आरोपन को भखला गया और पुस्ताज शिरास में पुस्ताज की जा रही थी और बड़ली पुस्ताज में इसके बाद कहा उन्हें कि साथ साल से जब नीचे के सजा का प्रावधान होता है ऐसे केस में हम किसी भी दोसी को घरबतार करके नहीं कर सकते हैं अईसा यहां पर यह आया इसमें कहने के लिए तो यह है पुरी की पुरी खबर और अब इन दोनों आरोपियों को यूपी पुलिस ने छोड़ दिया है और इस समय अब आगे की कारवाई की जाने है बहुत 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 बहुत